Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। अपने पापा मोदी जी की इज्जत को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता और साथ ही साथ अंधभक्त बिना सर पैर की लॉजिक वाली बातों को मीडिया के सामने रख रहे हैं, जिससे पापा की इज्जत पर कोई आंच ना आने पाए। तो वहीं गोदी मीडिया भी इसमें पीछे नहीं है, चाहे अंजना ओम कश्यप की बात की जाए, चाहे रूबिका लियाकत की बात की जाए, चाहे सुधीर चौधरी हो या Amish Devgan हो, हर कोई मोदी जी की छवि को सुधारने पर लगा हुआ है। और मजाल के कोई ये कह दे कि किसानों के आगे पापा ने घुटने टेक दिए हैं, जो अड़ियल पापा इनके अड़े हुए थे कि वो किसानों के आगे घुटने नहीं टेकेंगे, एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे, तो किसानों ने एक इंच क्या कई कोस पीछे कर दिया है भारतीय जनता पार्टी को, जिसमें श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा ये ऐलान कर दिया गया कि वो तीनों कृषि कानून बिल जो है वो वापस लेते हैं। मीडिया के आगे आकर के मन की बात तो कह दी, पर किसानों को मन की बात पर भरोसा नहीं है। जब तक लिखित में सारे काम नहीं हो जाएंगे तब तक किसान पीछे नहीं हटेंगे। इसी को लेकर के दिन रात टीवी चैनलों पर डिबेट चल रही है और डिबेट में Amish Devgan जो है चाटुकारिता की सारी हदें पार करता हुआ आगे बढ़ गया है, जिसे जनता जो है my dear friend, बाकी आप कमेंट में बता सकते हैं कि Amish Devgan को किस नाम से पुकारा जाता है। बाकी अब जो चीजें मीडिया के जरिए सामने आ रही हैं उसे भी आपके सामने रखूंगा, क्योंकि Amish Devgan और भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता हैं उन्हें बुरी तरीके से राकेश टिकैत जी ने जलील कर दिया है और मुंह दिखाने लायक इन लोगों को नहीं छोड़ा है, क्योंकि मुंह जोरी और सीना जोरी करना Amish Devgan की आदत है, पर राकेश टिकैत के सामने ये सारी चीजें करना महंगा पड़ गया है। किस तरीके से Amish Devgan पूरे इस मुद्दे पर बौखलाया हुआ है, इसे आपके सामने रखूंगा। उससे पहले एक अपील, अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नए वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साझा की जा सके। और अगर ये वीडियो Facebook, इंस्टा, Twitter पर देख रहे हैं तो इंस्टा, Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और फेसबुक के पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। अब बात की जाए उस वीडियो की जिसमें Amish Devgan बुरी तरीके से बौखलाया है और राकेश टिकैत के हाथों जो है जलालत का सामना करना पड़ा है। पहले उस वीडियो पर नजर डाल लीजिए।
तकलीफ हो रही है, जिनकी सड़कें बंद कर रखी हैं, उनके लिए उनके लिए क्या है समाधान निकलना चाहिए।
हमने सड़क
अब जब प्रधानमंत्री ने एक कदम आगे बढ़ाया है और बड़ा कदम आगे बढ़ाया है, और समाधान इसलिए जरूरी है कि जनता देश की परेशान हो रही है पिछले एक साल से।
हम तो
तो दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा जिसमें राकेश टिकैत और Amish Devgan आमने सामने हैं और ये कहा जाता है Amish Devgan द्वारा कि आपने एक साल से वहां के इलाके के लोगों को बंधक बना लिया है। ये चीजें जो है मीडिया के जरिए पेश की जा रही हैं और असल में Amish Devgan सारा जोर दे रहे थे तो कानून वापस हो गया, अब आप लोगों को सड़कों पर बैठने का अधिकार नहीं है, अब घर वापसी आप लोगों की हो जाए। इस पर राकेश टिकैत ने क्या कुछ कहा है इसे आपके सामने रखूं। Amish Devgan की Live Debate में Amish Devgan ने सीधे-सीधे बीकेयू नेता राकेश टिकैत से सवाल किया कि तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लिया गया है, अब उनकी घर वापसी कब है, उन्हें भी आंदोलन खत्म कर वापस लौट जाना चाहिए। ऐसे में राकेश टिकैत ने कहा कि एमएसपी पर कानून भी प्रमुख मांग है, जब तक इसका समाधान ना हो जाए किसान कहीं नहीं जाएगा। Amish Devgan ने डिबेट के दौरान राकेश टिकैत से कहा कि आंदोलन के दौरान 26 जनवरी की भी घटना हुई जब कई पुलिस वाले वहां पर हताहत हो गए थे, तो बात उनकी भी होनी चाहिए। अगर हम पुरानी बातों को ही ले घेर कर बैठेंगे तो समस्या का निदान नहीं कर पाएंगे। अब जब प्रधानमंत्री ने एक कदम आगे बढ़ाया है तो आपको नहीं लगता कि समाधान निकलना चाहिए? समाधान इसलिए जरूरी है क्योंकि देश की जनता परेशान है। आपने उन इलाकों के लोगों को लगभग एक साल से बंधक बना रखा है। इस पर राकेश टिकैत ने जवाब देते हुए कहा कि अरे हमने तो कल भी चिट्ठी लिखी है, इनका समाधान निकलना चाहिए, बात तो कर लें टेबल पर बैठकर। हमने सड़कें नहीं बंद की हैं, सड़कें तो सरकार ने बंद की हैं, हमने तो सड़कों को खोला है। Amish Devgan आगे पराली का जिक्र करते हुए कहते हैं कि आप कह रहे हैं कि पराली जलने पर भी किसी पर केस नहीं होना चाहिए, ये प्रदूषण का साम-, सामान तो आप भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं, मेरे बच्चे भी करेंगे, आपके बच्चे भी करेंगे, उसमें किसकी गलती है? इस पर राकेश टिकैत कहते हैं कि ठीक बात है, आप पराली पर भी सुन लो, आज तक भारत सरकार और साइंटिस्ट क्या कर रहे थे, बगैर पराली के धान कैसे पैदा होगा, ये किसकी गलती है, बगैर माँ-बाप के बच्चा कैसे पैदा होता है, वो बात तो हम आपको चावल बढ़िया पैदा होना चाहिए, चावल खाने में अच्छा होगा, लेकिन बगैर पराली के कैसे होगा। Amish Devgan कहते हैं राकेश भाई आपने सुविधा के अनुसार उदाहरण दे दिया, आपने बोला बिना माँ-बाप के बच्चा कैसे पैदा होगा, कोई बिना माँ-बाप के बच्चे को पैदा करने के लिए नहीं बोल रहा है, लेकिन कोई ये भी नहीं कह रहा है कि 9 महीने कोख में बच्चा रखा जाए, वो पैदा हो जाए और फिर 10वें महीने में फिर बच्चा पैदा हो जाए, ऐसे ही हल नहीं निकल सकता। Amish Devgan ने आगे पूछा कि पब्लिक आपसे सोशल मीडिया के माध्यम से पूछ रही है कि आप अपना गोल पोस्ट बदल रहे हैं। यानी पहले आप कानून वापस करना चाहते थे, लेकिन अब आपकी डिमांड बढ़ती जा रही है। ये ऐसी चीजें हो गई हैं जैसे बच्चे ने एक बड़ा खिलौना मांगा, वो मिलने के बाद वो दूसरे की जिद करने लगा, इससे काम नहीं चलेगा। ये सुनते ही राकेश टिकैत भड़कते हुए बोले, आप गलत प्रचार चलाते हो, हमने तब भी कहा था कि चार डिमांड थी, ध्यान से सुन लो, फिर दो चीजों से सहमति बन गई थी तो दो चीजें रह गई थी। जब तक हमारी चारों मांगे पूरी नहीं हो जाती हम अड़ने वाले हटने वाले नहीं हैं। ये चीजें Amish Devgan और राकेश टिकैत के बीच सीधी सीधी नोकझोंक हुई तो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता भी इस पर उछलते हुए तमाम चीजें कहने लगे और ये बताने की कोशिश करने लगे कि केंद्र सरकार द्वारा तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के बाद अब किसान आंदोलन को लेकर बहस छिड़ी हुई थी। बता दें कि आंदोलन खत्म करने को लेकर भारतीय किसान यूनियन राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने एमएसपी की गारंटी पर कानून मांगा है। वहीं इस मुद्दे पर भाजपा प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी और किसान नेता राकेश टिकैत के बीच एक टीवी डिबेट में दिलचस्प बहस देखने को मिल गई। बता दें कि राकेश त्रिपाठी ने अपनी बात रखते हुए कहा कि राकेश टिकैत जी इस बात को अच्छी तरीके से जानते हैं कि हमने गेहूं धान की रिकॉर्ड खरीदारी की है, इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। इस पर टिकैत ने जवाब दिया कि आपको एक ही जिले का डाटा दिया गया है, किसी और के सामने ना कह देना। दरअसल भाजपा प्रवक्ता ने कहा कि राकेश टिकैत जी इस बात को बेहतर तरीके से जानते हैं कि 433 लाख टन की गेहूं खरीदी हुई है, जो कि इससे पहले कभी नहीं हुई। इससे पहले एमएसपी पर भी धान की खरीद भी पहले कभी नहीं हुई। हमने रिकॉर्ड खरीदारी करने का काम किया है। जिस पर टिकैत ने जवाब दिया कि मैं ये पूछना चाहता हूं, जो मंसूरी धान बिहार और उसकी सीमा पर पैदा होता है, उसी धान की रामपुर में खरीद होती है। उन्होंने भाजपा प्रवक्ता से कहा, आपको एक ही जिले का आंकड़ा दिया गया है, ध्यान से सुन लेना, किसी और के सामने ना कह देना कि सरकार ने खरीद की है। उन्होंने कहा, यह खरीद सरकार ने नहीं, व्यापारियों ने की है। व्यापारियों ने ही उस धान को एमएसपी पर बेचा है। आपके ही लोग 20 से तीस हजार क्विंटल धान को रास्ते में खरीद कर और एमएसपी पर बेचते हैं। क्या आप यही व्यवस्था चाहते हो? उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा, यही वजह है कि आप एमएसपी नहीं लाना चाहते, क्योंकि इसमें आपके ही लोग जो हैं धाराशाही हो जाएंगे। तो ये डाटा जो है भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता द्वारा पेश किया गया, जिसमें राकेश टिकैत ने पहले Amish Devgan की बोलती बंद की और उसके बाद जो है भाजपा प्रवक्ता राकेश टिकैत, राकेश त्रिपाठी की जुबान पर भी पूरी तरीके से लगाम लगा दिया। तो गोदी मीडिया अपनी छीछा लेदर पर पूरी तरीके से उतरा हुआ है, जिस पर राकेश टिकैत बखूबी उनको जवाब भी दे रहे हैं। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।